दिन और कुछ आफसार ऐसे होते हैं जो अतीत के साथ हमारे समंधों को मजबुती देते हैं हमें बहतर भविश्ट में और उस दिख्षा में काम करने के लिए प्रेरित करते हैं आज ये 26 नवंबर का दिवस आएकिहासिक दिवस है सत्तर साल पहले हमने विजिवत रुप से एक नए रंग रुप के साथ सब्रिधान को अंगिकार किया था लेकिन साथ साथ 26 नवंबर दर्द भी पहुँचाता है जब भारत की महान उच्च परंपराएं हजारों साल की संस्कृतिक विरासत वसुद है कुटुम कम के विचार को लेकर के जीने वाली इस महान परंपरा उसे आज ही के 26 नवंबर के दीन मुंबई में आतंकवादी मनसुबों ने चलनी करने का प्रयास किया था मैं आज उन सभी हुतात्माओं को नमन करता हूँ साथ दसक पहले इसी सेंटर हॉल में कितनी ही पवित्र आवाजों की गुंज थी समिधान के एक एक अनुक्षेद पर बाईकी से गहन चर्चा हुई तरक आए तथ्या आए विचार आए आस्था की चर्चा हुई विश्वात की चर्चा हुई सपनों की चर्चा हुई संकल्पों की चर्चा हुई एक प्रकार से ये सदन ये जगा ज्ञान का महा कुम्ब था और जहाँ पर भारत के हर कौने के सपनों को शब्दों में मढ़ने का एक भरपुर प्रयास हुआ था डॉक्टर रादेंदर प्रिशाथ डॉक्टर भीम राव बाबसाब अंडेकर सरदार वल्लभाई पतेल पंडित नहरू आचारे क्रपलानी जी मौलाना आजहाथ पुर्शतमदा स्टंडन सुचिता क्रपलानी जी हंसा मैता ल्डी कृष्ण स्वामी आयर एन गोपाला स्वाम आयंगर, जौन मथाई, अन गिनत ऐसे महापुरूश्ट जिन्होंने प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष योगदान दे करके हमें इस महान विरासत हमारे हाथों में सुपरत की हैं आज के इस अवसर पर मैं उन समहा सभी महान विभूतियों को समरन करता हूँ और उनका आदर शुरुआत मैं आप सभी को बाबा साब आम्मेड करने 25 नवंबर 1949 समिधान अंगिकार करने के एक दिन पूर्वा अपने आखरी भाषन में जो बाते कही थी उसका जुरूर ना करना चाहूंगा बाबा साब ने देश को याद दिलाये था कि भारत पहली बाद 1947 में आजाद हुआ है या फिर 26 जनवरी 1950 को गंतंत्र बना ऐसान नहीं है भारत पहले भी आजाद था और हमारे हाँ अनेक रिपब्लिक भी थे और उना ने आगे विठा बैक से की थे लेकिन अपनी ही गल्पियों से हमने अतीत में आजादी भी खोई है और रिपब्लिक करेक्टर भी गवाया है ऐसे में बाबा सामने देश को चेताते हुए पूछा था कि हमें आजादी भी मिल गई गंतंत्र भी हो गई थे लेकिन क्या हम इसको बनाए रख सकते हैं क्या अतीत से हम सबक ले सकते हैं आज अगर बाबा साब होते तो उनसे अधित प्रसनता शाहिद कीसी को होती क्योंकि भारत ने इतने वर्षों में न केवल उनके सवानों का उत्तर दिया है बलकि अपने आज़ादी को लोगतंत्र को और समरुद और ससकत किया है और इसलिए आज के इस अफसर पर मैं आप सभी को बीते साथ दसक में समिधान की भावना को अक्षुन रखने वाली विधाई का कायरपाली का और न्याईपाली का के सभी साथियों को गवरोपुरोण समर्ण करता हूं नमन करता हूं मैं विशेश तोर पर 130 करोड भारत वस्यों के सामने नत्मस्तक हूं जिनोंने भारत के लोवतंत्र के प्रती आस्था को कभी कम नहीं होने दिया हमारे समिधान को हमेशा एक पवित्र ग्रंथ माना गाइडिंग लाइक माना समिधान के 70 वर्ष हमारे लिए हर्ष उत्कर्ष और निस्कर्ष का गाँ मीना जुला भाव लेकर के आए हैं हर्ष ये हैं कि समिधान की भावना अटल और अडिग रही है अगर कभी कुछ इस तरह के प्रयास हुए भी है तो देश वांचियों ने मिल करके उनको असभल किया है समिधान पर आँच नहीं आले भी है उत्कर्ष इस बात को हम जुरूर रजिश्चा करते हैं कि हमारे समिधान की मजबूति के कारण ही एक भारत सेस्थ भारत की तरफ हम आगे बढ़ पाए हैं हमने तमाम सुधार मिल जुल करके समिधान के दाइरे में रह करके किये हैं और निश्कर्ष ये हैं कि ये विशाल और विविद भरा भारत प्रगति के लिए सुनहरे नए भारत के लिए भी हमारे सामने सिर्फ और सिरफ समिधान समिधान की मर्यादाए समिधान की भावना यही एक मात्र रास्ता है एशह पन्था हमारा समिधान हमारे लिए सबसे बड़ा और पवित्र ग्रंथ है एक ऐसा ग्रंथ जिसमें हमारे जीवन की हमारे समाच की हमारी परंपराव, हमारे माननेताव हमारे वहवार, हमारे आशार उन सब के साथ का समावेश है साथ-साथ अनेग चुनोतियों का समाधान भी है हमारा समिधान इतना व्यापक इसलिए है क्योंकि इसमें हमें बाहरी प्रकास के लिए अपनी खीड़कियां खोल रखी है और उसके साथ साथ भीतर का जो प्रकास है उसको भी और अधिक प्रज्वलित करने का अवसर भी दिया है आज इस अवसर पर जब हम कहेंगे तो मैं एक बात 2014 में लाल कीजे के प्राचीर से जो मैंने कही थी उसको दोहराऊंगा समिधान को अगर दो सरल भाषा में कहना है सरल भाषा में कहना है तो कहूंगा Dignity for Indian and Unity for India इनी दो मंत्रों को हमारे समिधार ने साकार किया है नागरिक की Dignity को सर्वुच्च रखा है और संपूर्ण भारत की एक सावरा खंड़ता को अक्षून रखा है हमारा समिधान वैश्विक लोकसंत्र की सर्वुच्च उपलब्दी है यह न केवल अधिकारों के प्रती सजग है बल्कि हमारे कर्टव्यों के प्रती जागरुगी बनाता है एक दर्स्टी से हमारा समिधान दुनिया में सबसे अधिक पंथ निर्पेश है हमें क्या करना है कितने बड़े सपने देखने है और कहां तक पहुँचना है इसके लिए किसी भी प्रकार की बंदिस नहीं है समिधान में ही अधिकार की बात है और समिधान में ही कर्टव्यों के पानन की अपेश्चा है क्या हम एक व्यक्ति के तौर पर एक परिवार के तौर पर एक समाच के तौर पर अपने कर्टव्यों को लेकर उतने ही गंबी है जितना चीज़ हमारा समिधान, हमारा देश, हमारे देश्वासियों के सपने हमसे अपेश्चा करते हैं जैसा कि राजेंदर बाबुजी ने कहा था कि जो कॉंस्टिटूशन में लिखा नहीं है उसको हमें कन्वेंशन से स्थापित करना होगा और यही भारत की विशेश्था भी है बीते दसकों में हमने अपने अधिकारों पर बल दिया और वो आवश्चत भी था, ठीक भी था क्योंकि समाज में ऐसी व्यवस्थाएं बन गई थी जिनके चलते एक बड़े वर्ग को अधिकारों से वन्चित रखा गया था बिना अधिकारों से परिचे कराए इस बड़े वर्ग को समानता, समता और न्याय का ऐसाद दिया दिला पाना संभव नहीं था लेकिन आज समय की माग है कि जब हमें अधिकारों के साथ ही एक नागरी से तोर पर अपने कर्तव्यों, अपने दाइतों पर मंधन करना ही होगा क्योंकि दाइतों को निभाए बिना हम अपने अधिकारों को सुरक्षित नहीं रख सकते अधिकारों और कर्तव्यों के बीच का एक अतूट रिष्टा है और इस रिष्टे को मैंने एक जगल लिखा भी था कि मैंने अपनी अनपड लेकिन समद्दार मां से सिखा है कि सभी अधिकार आपके द्वारा सची निष्टा से निभाए गए अपने कर्तव्यों से ही आते है पिछली सतावजी की शुरुवाती दसकों में जब पूरी दुनिया अधिकार के बारे में बात कर रही थी तब गांधी जी ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा था आईए हम लोग नागरिकों के कर्तव्य यानि duties of a citizen के बारे में बात करते है 1947 में युनिवस्टो के महानिरदेशत डॉक्टर जूलियन हस्कले ने विश्व के साथ बड़े महनुभावों को बड़ी भाजी हस्तियों को एक पत्र लिखा था और उनसे मार्दर्शन मांगा था और उनसे पत्र में पूछा था कि World Charter of Human Rights ये बनाना है तो इससे आधार क्या हो और इस बारे में उन्होंने दुनिया के महानुभावों से अपनी राए मांगी था महत्मा गांदी के से भी मांगी थी लेकिन दुनिया के हर किसी ने जो अपनी प्राई दिया महत्मा गांदी के कुछ अलग था महत्मा जी ने कहा था और उन्होंने जवाब दिया था कि हम अपने जीवन के अधिकार तभी अर्जित कर सकते हैं जब नागरी की तोर पर अपने कर्टव्यों को पूरी तरह से निभाएं यह एक प्रकार से कर्टव्यों में ही अधिकारों की रक्षा है इसकी वकालत महत्मा गांदी ने उत समय भी की थी जब हम दाईक्व की बात करते हैं कर्टवे की बात करते हैं तो ये बहुत ही सामान्य जिम्मेदारियां है जिनको निभाने से एक राष के रुप में हमारे संग्कल्प सिद्ध होते हैं और हमें ये भी बहुत पस्थ ज्यान देना होगा कि कर्टब्य और सेवा कभी कभी हम सेवा को ही कर्टब्य मान लेते हैं सेवा भाव समस्कार हर समाज के लिए बहुत एहमियत रखते हैं लेकिन सेवा भाव से भी कर्तव्य कुछ और है और उस पर कभी कभी हमारा ज्ञान नहीं जाता है आप सड़क पर कल रहे किसी व्यक्ति को कहीं कोई मदद की जरूत है आप करते हैं वो एक प्रकार से सेवा भा है यह सेवा भाव किसी भी समाज को मानोता को बहुत ससक्तर करता है लेकिन कर्तव्य भाव इस से थोड़ा अलग है रोल पर किसी को तकलीब हुई आपने मदद की अच्छी बात है लेकिन अगर मैंने ट्राफिक नियमों का पानन किया और कभी किसी को तकलीब नहो ऐसी अब जो कुछ भी कर रहे हैं उसके साथ एक सबाल जोड़कर अगर हम देखते हैं कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ क्या उससे मेरा देश मजबूत होता है कि परिवार के सदश से गेनाते हम हर चीज वो करते हैं जिससे हमारे परिवार की शक्ती बढ़े है उसी प्रकार से नागरिक के नाते हम वो करें जिससे हमारे देश की ताकत बढ़े हैं हमारा राष्ट सक्रिषाली हो एक नागरिक जब अपने बच्चे को स्कूल भेजता है तो माबाप अपना कर्तब में निभाते हैं लेकिन वे माबाप जादुरुक्ता पुर्वक अपने बच्चे को मास्तुरुभासा सिखने का आगर रखते हैं तो वो एक नागरिक का कर्तब भी निभाते हैं देश्चेवा का कर्तब भी निभाते हैं और इसलिए एक बच्ची है छोटी छोटी चीज़े होती है अगर बुंद बुंद पानी बचाता है वो अपना नागरिक कर्तब भी निभाता है अगर तीका करान सामने से जाकर के तीका करन का काम पूरा कर लेता है किसी को घर पे आकर याद ने करान परता है वो अपना सब्सकार के दूप में विक्सित करें तो हमें देश को आगे ले जाने में बहुत बड़ी सुविधा बढ़ती है झाल